हैलो दोस्तो, गुड इबिनिंग, आज हम हिंदी का वक्यांस के लिए एक सब दो वाला कोश्चन पढ़ेंगे, जो काफी इंपर्टेंट होता है किसी भी एकजाम के लिए, और जिस भी एकजाम में हिंदी का पेपर होता है न, उसमें दो या तीन या चार कोश्चन तो आने ह आने हैं, एकदम डेफिनेटली आने ही आने हैं, तो आईए हम इस्टार्ट करते हैं, और ध्यान से पढ़िएगा, पूरा पढ़िएगा, फेक कर चलाया जाने वाला अथियार, अस्त्र, जिसकी गिंती न हो सके, अगडित या अगडिनिय, जो पहले पढ़ा हुआ न हो, अ अती थी, कमर के नीचे पहने जाने वाला वस्त्र, अधो वस्त्र, जिसके बारे में कोई निश्चे न हो, अनिश्चित, जिसका भासा द्वारा वलन असंभा हो, अनिर्वचनी, अत्यधिक बढ़ा चड़ा कर कही गई बात, अतिस्योक्ति, सबसे आगे रहने वाला अग्रणी, जो पहले जन्मा हो, अग्रज, जो बाद में जन्मा हो, अनुज, जो इंद्रियो द्वारा न जाना जा सके, अगोचर, जिसका पता न हो, अज्याद, आगे आने वाला अगामी, अंडे से जन्म लेने वाला अंडज, छूने, जो छूने योग्य न हो, अचूत, जो छूवा न गया हो, अचूता, जो अपने अस्थान या इस्तिति से अलग न किया जा सके, अचूतिय, जो अपनी बात से टले नहीं, अटल, जिस पुस्टक में आठ अध्याय हो, अपनी मेस या निर्नी मेस, जो बुलाया न गया हो, अना हूत, जो धका हुआ न हो, अना वरित, जो दोहराया न गया हो, अना वर्त, पहले लिखे गए पत्र का अस्मरण, अनु अस्मारक, पीछे चलने वाला या अनुसरण करने वाला अनुगामी, महल का वह भाग जहां रानिया निवास करती हैं, अन्तह पुरा या फिर रनी वास, जीसे किसी बात का पता नहो, अनिभिग्य या अग्य, जिसका आदर न किया गया हो, अनाग्त, जिसका मन कही, अन्यत्र लगा हो, अन्य मनस्क, जो धन को ब्यर्थ ही खर्च करता हो अपव्याई आपस्यक्त्या स्याथिक धन का संचय न करना अपरीग्रह जो किसी पर अभियोग लगाए अभियोगी जो भोजन रोगी के लिए निसिद है अपत्य जिस वस्त्र को पहना न गया हो अप्रेहत न जोता गया खेत अप्रहत जो बिन मांगे मिल जाए अयाचित जो कम बोलता हो अल्प भासी या मित भासी आदेश की अवहेलना अवग्या जो बिना वेतन के कारे करता हो अवैतनी जो ब्यक्त विदेश में रहता हो अप्रवासी जो सहनसील न हो सहिसुड जिसका कभी अंत न हो अनंत जिसका दमन न किया जा सके अदम्य जिसका असपर्श करना वर्जित हो अअसप्रिस्य जिसका विश्वास न किया जा सके अविश्वस्त जो कभी नश न होने वाला हो अनस्वर जो रचना अन्य भासा की अनुवाद हो अनुदित जिसके पास कुछ न हो अर्थाद दरित्र अ किंचन जो कभी मरता न हो अमर जो सुना हुआ न हो अस्रव्य जिसको भेदा न जा सके अभेद्य जो साधा न जा सके असाध्य परम पुरुष से प्रेम करने वाले इस्त्री पर किया पती द्वारा छोड़ दी गई पत्नी परित्यका दुसरे का मुह ताकने वाला पर मुखा पेक्छी जो पहनने लायक हो परिधे जो मापा जा सके परिमे जो सदा बदलता रहे परिवर्तन सेल जो आँखों के सामने न हो परोक्ष या अपरत्यक्ष तैंक यू